गुड मॉर्निंग डियर स्टूडेंट्स, सुप्रभात। परीक्षा का समय निकट आ रहा है। मेरा प्रॉमिस था कि प्रत्येक विद्यार्थी को तीस में से उनतीस अंक दिलवाए जाएं। तो इसी उद्देश्य के साथ प्रारंभ करते हैं आज का डाउटफुल टेस्ट सीरीज का test number seven. Test number seven का पहला प्रश्न है, अद प्लस क्त इति भवति। अद धातु के साथ क्त प्रत्यय मिलाने पर क्या बनेगा? देखिए ऑप्शन अ है अदीतः, ऑप्शन ब है अत्तः, ऑप्शन स है जग्धः, ऑप्शन ध है अदक्तः। तो देखिए अद जो धातु है उसका तात्पर्य है खाना, अद धातु का तात्पर्य है खाना, और अद धातु के साथ जब क्त प्रत्यय मिलाएगा तो आपका बनेगा जग्धः। ये बहुत ही अलग पद बन रहा है, इसको आप कंठस्थ कर दें। या तो आपसे प्रश्न पूछा जाएगा कि अद प्लस क्त क्या बनेगा, तो सही उत्तर हो जाएगा जग्धः। या फिर कई बार जग्धः की धातु क्या है यह भी पूछा जाएगा, जग्धः की धातु हो जाएगी अद। या फिर कई बार हमसे प्रश्न पूछा जाता है कि जग्धः में कौन सा प्रत्यय है, तो जग्धः में क्त प्रत्यय है। एक प्रश्न के माध्यम से तीन प्रश्न आपके यहाँ तैयार हो रहे हैं और अपने आप में बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न था यह। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका क्वेश्चन नंबर सेकंड, निरोगः अत्र उपसर्गः अस्ति। निरोगः यहाँ कौन सा उपसर्ग है? तो देखिए सभी को पता है निरोगः में निर उपसर्ग प्लस रोगः इस प्रकार का पद है। निर्धन रोगः, र के पश्चात र आने पर पहले वाले र का लोप हो जाएगा और आगे वाली मात्रा दीर्घ हो जाएगी। इस प्रकार यह निरोगः शब्द निष्पन्न होता है। तो क्वेश्चन नंबर दो का सही ऑप्शन था ऑप्शन ब। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका क्वेश्चन नंबर थर्ड, रिक्त स्थान मंगलवासरः आसीत। रिक्त स्थान मंगलवार था। देखिए इस आसीत या था के आधार पर ही हमारे प्रश्न का उत्तर निर्धारित होगा। देखिए यहाँ दो ऑप्शन दे रखे हैं जिसमें कि आप कंफ्यूज हो जाएंगे। ऑप्शन अ है ह्यः, ऑप्शन ब है श्वः। श्वः का तात्पर्य है, देखिए आपने परसों या परश्व सुना होगा। परसों को संस्कृत में कहते हैं परश्व, यानी परसों आता है।
आज यदि सोमवार है तो आने वाले कल को मंगलवार हो जाएगा और परश्व को बुधवार हो जाएगा। तो बुधवार यानी आने वाला तीसरा दिन परश्व या श्व कहलाता है। देखिए, परश्व कहेंगे परसों को तो श्व कहेंगे आने वाले अगले दिन को। यदि आज सोमवार है तो कल जो मंगलवार होगा फ्यूचर में, है ना, फ्यूचर में उसको कहेंगे श्व। तो आपको श्व का अर्थ ध्यान रखना है नेक्स्ट डे। बहुत ही सरल भाषा में समझा रही हूँ। श्व का तात्पर्य आपको याद करना है नेक्स्ट डे, यानी कि आपको जाना है फ्यूचर में। श्व के साथ आप जाते हैं कहाँ पर? फ्यूचर में। जबकि एक शब्द है आपका ह्यः, यह का तात्पर्य है आपका पास्ट टेंस, अर्थात यह के माध्यम से आप जाते हैं भूतकाल में, और इस भूतकाल को आप कहते हैं एक दिन पीछे, यानी कि एक दिन पहले। आपसे कहा गया है कि मंगलवासरः आसीत, यानी मंगलवार था, था यानी कि कौन? भूतकाल, अर्थात कल मंगलवार था। तो कल को क्या कहेंगे? जो दिन बीत चुका है उसका, उस कल को कहेंगे ह्यः। तो क्वेश्चन नंबर तीन का सही उत्तर हो जाएगा ह्यः मंगलवासरः आसीत। जबकि आसीत के स्थान पर यदि भविष्यति होता, ध्यान दीजिएगा, आसीत के स्थान पर यदि भविष्यति होता तो आपका क्वेश्चन का आंसर सही हो जाता श्वः, कि नेक्स्ट डे मंगलवार होगा। तो हमें यही ध्यान रखना है कि हमें पास्ट पूछा है या फ्यूचर। यदि हमें आसीत अर्थात पास्ट पूछा है तो हमारा सही उत्तर हो जाएगा यह। यदि हमारा भविष्यति दे रखा होता तो सही उत्तर हो जाता श्वः। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका क्वेश्चन नंबर चार, अपादानादि विशेषे है अविवक्षितम कारकम किम संज्ञम स्यात्। अपादान आदि विशेष के द्वारा जिसको नहीं कहा गया है, ध्यान दीजिएगा, अपादान आदि विभक्तियों द्वारा अर्थात प्रथमा, तृतीया, चतुर्थी, पंचमी, षष्ठी एवं सप्तमी, इसी के लिए यहाँ पर अपादान आदि पद आया है, अर्थात द्वितीया को छोड़कर सभी विभक्तियों द्वारा। विशेषे अविवक्षितम, जिसको नहीं कहा गया है उस कारक की कौन सी संज्ञा होगी। अपादान आदि विशेष विभक्तियों द्वारा जिसको नहीं कहा गया है उस कारक की कर्म संज्ञा होती है। कर्म संज्ञा का तात्पर्य है द्वितीया विभक्ति, और इसके लिए सूत्र लगता है अकथितम च। अकथितम च सूत्र जिन विभक्तियों को द्वितीय तृतीया, चतुर्थी, पंचमी, षष्ठी, सप्तमी आदि में नहीं कहा गया है, उनको अकथितम च सूत्र के द्वारा द्वितीय विभक्ति में कह दिया जाता है। तो इसका सूत्र क्या है, याद रखेंगे, इसका सूत्र है आपका अकथितम च। और इस अकथितम च में सोलह धातुएं हैं। ये सोलह धातुएं जहाँ पर भी प्रयुक्त होती हैं वहाँ दो बार कर्म आता है, तो सोलह धातुएं आपकी द्विकर्मक हैं। यह द्विकर्मक धातुओं से संबंधित प्रश्न अवश्य रूप से आएगा, इसको आप कंठस्थ करेंगे। तो क्वेश्चन नंबर चार था हमारा, अपादान अर्थात तृतीया, चतुर्थी, पंचमी, षष्ठी, सप्तमी आदि के द्वारा जिसको स्पष्ट रूप से नहीं कहा गया है उसकी कौन सी संज्ञा होगी? तो अकथितम च सूत्र के द्वारा उसकी कर्म संज्ञा अथवा द्वितीया विभक्ति होगी। तो क्वेश्चन नंबर चार का सही उत्तर था ऑप्शन द। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका क्वेश्चन नंबर पाँच, हन प्लस णवुल क्या बनेगा? हन प्लस णवुल क्या बनेगा? तो देखिए बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न है। णवुल प्रत्यय जब भी लगेगा, ध्यान दीजिएगा, णवुल प्रत्यय जब भी लगेगा तो ण एवं ल की संज्ञा हो जाएगी, शेष बचेगा आपका वु। और युवार नाकौ सूत्रानुसार वु को अक आदेश होता है। देखिए ये अक आपका पूरा है, बहुत बार परीक्षा में पूछा गया है कि णवुल प्रत्यय में वु को क्या आदेश होता है। वहाँ दो ऑप्शन दिखेंगे आपको, अक एवं अक का क हलंत। तो ध्यान दीजिएगा, सामान्यतया हमसे क हलंत सही हो जाता है, लेकिन ये पूर्ण रूप से अशुद्ध है। अक का क पूरा होगा और उस अक के पूरे क के साथ णबुल प्रत्यय पुल्लिंग में चलता है, अतः विसर्ग लगेगा। तो यहाँ पे हो जाएगा अकह, तभी तो पाठकः अर्थात पढ़ने वाला, लेखकः अर्थात लिखने वाला, गायकः अर्थात गाने वाला। तो ये जो णबुल प्रत्यय है वो उस वो कर्ता अर्थ में प्रयुक्त होता है और यहाँ पे अक शेष रहता है, ये पुल्लिंग में प्रयुक्त होगा तो इसमें अकह शेष रहेगा, विसर्ग लग जाएगा। तो हन प्लस णबुल क्या बनेगा? बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न है। हन प्लस णबुल अर्थात मारने वाला, मारने वाला के लिए यहाँ बनेगा घातकः। तो क्वेश्चन नंबर पाँच का सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन द. नेक्स्ट क्वेश्चन बहुत ही महत्वपूर्ण है। लिख प्लस अनियर लेखनीय, लिख धातु के साथ अनियर प्रत्यय जोड़ने पर लेखनीय बनेगा, अर्थात यहाँ गुणादेश होगा, तो ली की मात्रा को गुणादेश होकर ले बन जाएगा। नेक्स्ट है लिख प्लस तुमुन लेखी तुम, लिख धातु के साथ तुमुन प्रत्यय मिलाने पर लेखितुम बनेगा। तो हाँ, यहाँ पर भी ली को गुणादेश होकर ले बन जाएगा, अतः लेखितुम बन सकता है। लिख प्लस णवुल लेखकः, लिख धातु में णवुल प्रत्यय लगाने पर लिखने वाला इस अर्थ की अभिव्यक्ति के लिए लेखक शब्द बनता है, अर्थात यहाँ पर भी गुणादेश होता है। हमसे कहा गया लिख प्लस त्वा क्या बनेगा। अब देखिए दो ऑप्शन है, या तो लेखित्वा या लिखित्वा, या दोनों ही सही हैं। तो ध्यान दीजिएगा, जितने भी प्रत्यय हैं जिनमें क की इत्संज्ञा होती है, देखिए त्वा प्रत्यय में क की इत्संज्ञा होकर त्वा शेष बचता है, बहुत अच्छे से याद किया होगा आपने। त्वा प्रत्यय में त्वा प्रत्यय में त्वा शेष बचता है और क की इत्संज्ञा हो जाती है। जिन प्रत्ययों में क की इत्संज्ञा होती है वहाँ गुणादेश नहीं होता, बहुत ही महत्वपूर्ण नियम है। जिन प्रत्ययों में क की इत्संज्ञा हो जाएगी वहाँ गुणादेश नहीं होगा। तो लिख के साथ गुणादेश नहीं होगा तो लिख ही रहेगा। तो आपका सही उत्तर हो गया लिखित्वा। लिखित्वा बिल्कुल अशुद्ध है। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका क्वेश्चन नंबर सेवन, द्वयोः पदयोः कः विग्रह, दोनों पदों में कौन सा विग्रह है। देखिए ऑप्शन अ है हरेश्वरः, ऑप्शन ब है गवेश्वरः। दोनों पद बिल्कुल हंड्रेड परसेंट सेम लग रहे हैं। देखिए हरेश्वरः यदि पद होता, ध्यान दीजिएगा, यदि पद आपका होता हरेश्वरः तो इसका विग्रह हो जाता हरि, हरि सॉरी इसका विग्रह हो जाता हर धन ईश्वरः, इसका विग्रह हो जाता हर धन ईश्वरः। हर में स्थित अ और पीछे वाला ई मिलकर ए बन जाते और गुण संधि होकर यह बन जाता हरेश्वरः। हर धन ईश्वरः हरेश्वरः बनेगा। यहाँ संधि हो जाएगी गुण संधि, क्योंकि हर का र, र में मिला हुआ अ और पीछे वाली ई, अ और ई मिलके ए बनते हैं, तो हरेश्वर में तो संधि हो जाएगी गुण संधि। अब देखिए सेकंड ऑप्शन है गवेश्वरः। पहले भी मैंने अपने सारे वीडियो में गव्युति, गव्यम, गव्यादेशः, गव्युदयम, गवेश्वरः, गवेशः इस प्रकार के पद प्रत्येक डाउटफुल सीरीज में मैं निश्चित रूप से लेकर आई हूँ, क्योंकि यह परीक्षा का एक प्रश्न हो सकता है। तो देखिए गवेश्वर, मैंने कई बार बताया है कि कहीं पर भी गव एक साथ आ गया तो इसका पहला टुकड़ा गो होगा। ध्यान दीजिएगा, कहीं पर भी गव एक साथ आ गया तो इसका पहला टुकड़ा गो ही होगा।
गो के साथ आपका दूसरा टुकड़ा बन जाएगा ईश्वर। अब देखिए गो में हमेशा अवंग आदेश होता है। गो में जो ओ है उसको अयादि संधि के अनुसार अव आदेश नहीं होगा, उसको आदेश होगा अवंग। ध्यान दीजिएगा। और अवंग में अंग की संज्ञा होकर अंग का लोप होगा, वह आपका पूरा का पूरा है। अब देखिए गो में से ओ निकल के अव बन गया, आगे आपका रह गया है ग हलंत। तो देखिए ये पूरा बन गया है ग व, ग प्लस अव बन गया है आपका गव। और गव के व अर्थात व में ई मिली, व के अ में ई मिली, तो आपको पता है अ और ई मिलके तो आपका ए बनते हैं। तो आपका यहाँ अयादि संधि के अनुसार गो के ओ को अवंग आदेश हुआ है, तत्पश्चात आपका गुणादेश हुआ है, अतः संधि का नाम हो जाएगा आपका अयादि संधि। तो गवेश्वर का तो विग्रह हो जाएगा, सॉरी हरेश्वर का तो विग्रह हो जाएगा हरधन ईश्वर, जबकि गवेश्वर का विग्रह हो जाएगा गवधन ईश्वर नहीं, गोधन ईश्वर। और यहाँ गो के ओ को अवंग आदेश हो जाएगा, अंग की संज्ञा हो जाएगी, तो बन जाएगा गवधन ईश्वर। गव में व है, व का अ और ई मिलके गवे बना देंगे, किंतु यहाँ पर अयादि संधि के अनुसार ओ को अवंग आदेश हुआ है, अतः संधि का नाम हो जाएगा अयादि संधि। तो क्वेश्चन नंबर सात का सही उत्तर था द्वयोः पदयोः कः विग्रह, गवेश्वर में सॉरी हरेश्वर में आएगा हरधन ईश्वर, जबकि गवेश्वर में आएगा गोधन ईश्वर। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका क्वेश्चन नंबर आठ, अनुचित पदम अस्ति, गलत पद कौन सा है? क्या पाणिनि सूत्रकार हैं? तो पाणिनि ने अष्टाध्यायी में सूत्रों की रचना की, अतः पाणिनि को सूत्रकार कहा जाता है। तो फर्स्ट ऑप्शन आपका बिल्कुल सही है। कात्यायन को वार्तिककार कहा जाता है क्या? तो कार्तिक, कात्यायन ने वृत्ति सूत्र नामक पुस्तक में वार्तिकों की रचना की है, तो कात्यायन को वार्तिककार कहा जाता है। ऑप्शन स है पतंजलि महाभाष्यकार हैं क्या? तो पतंजलि ने महाभाष्य नामक ग्रंथ की रचना की है, अतः वे महाभाष्यकार कहलाए। तो अनुचित पद कौन सा है? तो आपका सही उत्तर हो गया को अपि न, अर्थात कोई भी पद अनुचित नहीं है। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका क्वेश्चन नंबर नाइन, रव्युदय पदे यण संधि। रव्युदय में यदि यण संधि है तो गव्यूति और गव्यम, गव्यम में कौन सी संधि होगी? देखिए हमेशा से मैं कहती हूँ कि समस्त पद के बिल्कुल सेंटर में यर लव आ जाए और उसके आगे वाला अक्षर आधा हो तो संधि का नाम हो जाता है यण संधि। तो देखिए रव्युदय का विग्रह करके देखते हैं, यहाँ पर आपका दे रखा है रव्युदय, देखिए समस्त पद के सेंटर में य आया है और इसके आगे वाला अक्षर आधा है, तो संभावना बनती है 90% की यण संधि होगी। लेकिन आपको इसका विग्रह भी करके देखना है। विग्रह कैसे करेंगे? य यण संधि में आदेश होने वाले पद हैं य व र ल। तो देखिए पहले यहाँ पर य है समस्त पद में, लेकिन विग्रह में यहाँ पर य के स्थान पर बैकग्राउंड में जाएंगे तो क्या मिल जाएगा? ई मिलेगा, क्योंकि ई के स्थान पर ही यह आदेश हुआ था। तो आपको ई तो मिलानी है आगे वाले टुकड़े में। आगे वाले टुकड़े में ई मिलाई तो आगे वाला टुकड़ा बन गया रवि। ध्यान दीजिएगा, बन गया रवि। और ये जो पीछे का ऊ की मात्रा बच गई है ये मिलेगा पीछे, तो पीछे वाला टुकड़ा बन गया उदयः। तो रवि धन उदयः रव्युदयः बन गया है और यहाँ यण संधि की स्थापना भी मैंने कर दी है। तो रव्युदय में तो रवि धन उदय ये तो विग्रह रहेगा और यण संधि रहेगी, बिल्कुल सही बात है। अब हमसे पूछा गया है गव्यूति और गव्यम में कौन सी संधि होगी। तो मैं हमेशा से कहती हूँ कि गव गव जहाँ पर भी एक साथ आएगा वहाँ पर पहला टुकड़ा आपका बनेगा गो। तो गव्यूति का विग्रह बन जाएगा गोधन युति और गव्यम का विग्रह बन जाएगा गोधन यम। और यहाँ पे गव्यूति और गव्यम में गो जो पहला टुकड़ा है उसको अव आदेश होगा, अवंग आदेश नहीं होगा। ध्यान दीजिएगा, यहाँ पर ये जो गो दे रखा है उसको अव आदेश होगा और अव का व हलंत होगा, इसीलिए गव्यूति और गव्यम का व आधा दिख रहा है। गोधन युति गव्यूति, गोधन यम गव्यम। तो यहाँ संधि हो जाएगी आपकी अयादि संधि। तो क्वेश्चन नंबर नाइन का सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन अ। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका क्वेश्चन नंबर दस, उज्ज्वलः पदस्य विग्रहो अस्ति। उज्ज्वल पद में कौन सा विग्रह है? देखिए हमारे पास दो ऑप्शन है जिसमें कि हम बहुत ज़्यादा कंफ्यूज रहते हैं, तभी तो ये सारे क्वेश्चंस डाउटफुल सीरीज में हम लेकर आए हैं। तो देखिए उज्ज्वल के विग्रह में दो ऑप्शंस में हम डाउटफुल रहते हैं, एक तो ऊत धन ज्वलः या उद धन ज्वलः। हम उपसर्गों के अनुसार उत कर देते हैं, किंतु यहाँ पर उपसर्ग नहीं छांटना है, यहाँ पर तो हमसे संधि पूछी गई है। तो यदि देखो पहला प्रश्न तो हमारा ये बनता है कि उज्ज्वल में कौन सी संधि है। समस्त पद के बिल्कुल सेंटर में हमें देखना है आधा अक्षर और पूरा अक्षर क्या आ रहा है। आधा अक्षर और पूरा अक्षर आ रहा है आधा ज और वापस ये भी उज्जवल के दोनों ज आधे ही होते हैं, तो ये आ रहा है ज। तो आपको याद रखना है कि ज कौन सी किस वर्ग का है। ज सामान्यतया च वर्ग का तीसरा अक्षर है और जहाँ पर भी दो बार च च आ जाए, दो बार च च वर्ग आ जाए तो वहाँ पर संधि का नाम हो जाएगा इश्चुत्व संधि। ध्यान दीजिएगा, विग्रह के बिल्कुल सेंटर में यदि दो बार च वर्ग आ जाए, दो बार च वर्ग आते ही संधि का नाम हो जाएगा इश्चुत्व संधि। देखिए समस्त पद में तो दो बार दो बार चवर्ग आएगा, लेकिन विग्रह होगा तो आगे तो आएगा आपका स्तो और पीछे आएगा आपका चवर्ग। विग्रह में हमें ये दिखाई देगा, आगे स्तो और पीछे चवर्ग। तो देखिए दोनों एग्जाम्पल में ऊत और उद, दोनों एग्जाम्पल में आगे स्तो यानी त थ द आए हैं और पीछे चवर्ग का वर्ण आना चाहिए तो ज आया है जो कि चवर्ण का, चवर्ग का है। आपको तो सिर्फ इतना याद रखना है कि उज्जवल और सज्जन बहुत ही महत्वपूर्ण एग्जाम्पल्स हैं। इन दोनों में ही देखिए उज्जवल में आधा ज आ रहा है, सज्जन में भी आधे ज आ रहे हैं। समस्त पद में तो हमें दिखेगा दो बार चवर्ग, किंतु विग्रह करने पर आगे तो स्तो और पीछे चवर्ग नजर आएगा। तो देखिए ये तो हो गया आपका कि विग्रह में क्या होगा, समस्त पद में क्या होगा, लेकिन उज्जवल का पर्टिकुलर विग्रह हम क्या माने, ऊत या उद। तो आपको याद रखना है कि उज्जवल में जो ज है वो सामान्य सामान्यतया तीसरे नंबर का वर्ण है। उज्जवल में जो ज है वो तीसरे नंबर का वर्ण है, तो हमें संधि का जो विग्रह है उसमें भी तीसरे नंबर के वर्ण को ही सही करना पड़ेगा। तो त थ द इस तीसरे के स्थान पे च छ ज आदेश हुआ है। तो क्वेश्चन नंबर दस का सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन ब, क्योंकि देखिए द था इसी कारण यहाँ पर ये ज आदेश हुआ है। इस ज को मैं डार्क कर रही हूँ, देखिएगा। तो आपका ऊ त नहीं होगा, सही उत्तर हो जाएगा उ द. इसी प्रकार सज्जन को देखिए, सज्जन में भी स त प्लस जन या स द प्लस जन, बहुत बड़ा कंफ्यूजन है, लेकिन सज्जन के बिल्कुल सेंटर में देखिए ज आ रहा है, तीसरे नंबर का अक्षर है, तो आपको भी स द करना पड़ेगा, स त आपका गलत उत्तर हो जाएगा। तो चलिए देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर ग्यारह। द्वयोः पदयोः कः समासः? इन दोनों पदों में कौन सा समास है, दशाननम या दशाननः? देखिए ऑप्शन ब को पहले देखते हैं, दशाननः। दश अर्थात दश, आनन अर्थात मुख, और यहाँ लगा है विसर्ग, अर्थात दस मुख हैं जिसके वह, दश आननानि यस्य सः, दश आननानि यस्य सः। इस विग्रह के अनुसार यहाँ समास हो जाएगा बहुव्रीहि समास।
अब ऑप्शन देखते हैं अ, दश आननम। दश का तात्पर्य है दस, आननम का तात्पर्य है मुख। देखिए कई बार आनन शब्द कौन से लिंग में है ये पूछा जाए तो आपको याद रखना है कि आनन शब्द नपुंसक लिंग में होगा। आननम, आनने, आननानी, इस प्रकार इसके रूप चलेंगे। तो दश आननम, तो देखिए यहाँ केवल दस मुख की बात की गई है, दस आपकी विशेषता है। ध्यान दीजिएगा, दस आपकी कौन है? विशेषता है। और दस कौन है? आनन। पहले विशेषता फिर व्यक्ति वस्तु। यदि कहीं पर ऐसा हो तो समास का नाम हो जाएगा कर्मधारय समास। तो ऑप्शन अ में तो कर्मधारय समास है, जबकि ऑप्शन ब में बहुव्रीहि समास है। चलिए देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर बारह। सह रिक्त स्थान फलम चिनोति। सह रिक्त स्थान फलम चिनोति बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न है, परीक्षा में कई बार आ चुका है, फर्स्ट ग्रेड सेकंड ग्रेड वगैरह में। तो देखिए सह रिक्त स्थान फलम चिनोति, तो हम इमेजिन करने लगते हैं कि एक पेड़ है, वहाँ से हमने फल चुन लिया, फल चुन लिया, फल तो हमारे पेट में गया या मार्केट में सेल आउट होने के लिए गया है, लेकिन वृक्ष तो वहीं स्थिर है और जो वृक्ष स्थिर है उसमें पंचमी विभक्ति लगेगी। इस सिद्धि के अनुसार हमारा सही उत्तर हो जाता ऑप्शन ब वृक्षात। किंतु यह जो इमेजिनेशन आपने की है ये बिल्कुल सरासर गलत है। आपको ध्यान रखना है कि यदि समस्त पद दे रखा है तो उसमें ऐसा कौन सा क्लू है जिसके आधार पर कि आप विभक्ति लगाएंगे। तो देखिए यहाँ पर एक क्लू दे रखा है चिनोती, और अकथितम च सूत्रानुसार जो सोलह धातुएं दे रखी हैं वो द्विकर्मक धातुएं हैं, और उस धातु का प्रयोग कहीं पर भी होगा तो दो बार कर्म आएगा। और मैंने पहले भी कई बार द्विकर्मक वाले क्वेश्चंस को बहुत अच्छे से सॉल्व किया है। तो देखिए दुह, याच, पच, दंड, रुध, पृच्छ, ची, ची अर्थात चुनना, ची धातु पीछे आ गई है तो धातु को छोड़ दीजिए, कर्ता को छोड़ दीजिए, आपको दो बार अम अम लगाना है। इतने सरल तरीके से मैंने आपको पढ़ाया है और आपके जो फीडबैक आते हैं, मैडम आप संस्कृत भाषा को बहुत सरल तरीके से पढ़ा रहे हो, हमें बहुत अच्छे से समझ में आ रहा है, तो ये फीडबैक ही मुझे प्रेरित करता है कि मैं आपके लिए और अच्छा काम करूं और कम से कम हर विद्यार्थी को मैं तीस में से उनतीस नंबर दिलवाऊं, ये उद्देश्य लेकर ही मैंने कक्षाएं प्रारंभ की हैं और इस उद्देश्य की पूर्ति में निश्चय ही आप और हम सभी जीत जाएंगे। तो चलिए शुरू करते हैं। आपका पीछे आ गया है द्विकर्मक धातु, द्विकर्मक धातु है और आगे आपका कर्ता है, इन दोनों को छोड़ दो। अब दो बार आपको भरना है अम अम। तो देखिए फलम में अम है, अब दूसरा अम यानी द्वितीया विभक्ति आपको भरनी है और द्वितीया विभक्ति है आपकी ऑप्शन द में वृक्षम। तो आपका सही उत्तर हो जाएगा सह वृक्षम, फलम, चिनोति। तो क्वेश्चन नंबर बारह का सही उत्तर है ऑप्शन द वृक्षम। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका क्वेश्चन नंबर तेरह। उन्नीस से उन निन्यानवे पर्यंत, उन्नीस से लेकर निन्यानवे तक की संख्याएं किस लिंग में चलती हैं? बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न है यह भी। आपको कम से कम एक दो बार पहले भी इस तरह के प्रश्न से मैंने परिचित करवाया है। तो आपको याद रखना है कि 19 से लेकर निन्यानवे तक की सभी संख्याएं स्त्रीलिंग एक वचन में चलेंगी। स्त्रीलिंग भी होगा और एक वचन भी होगा। तो क्वेश्चन नंबर तेरह का सही उत्तर हो गया ऑप्शन ब। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, प्रोच्य पदे धातु किमस्ति? प्रोच्य पद में धातु क्या होगी? चलिए पहले तो ये डिसाइड करते हैं कि प्रोच्य पद में आपका प्रत्यय क्या होगा। देखिए पहला पद है प्र उपसर्ग, फिर दूसरा है आपकी वच धातु और एक प्रत्यय का नाम है ल्यप। ल्यप प्रत्यय में य शेष रहता है। अब देखिए ल्यप प्रत्यय वहाँ प्रयुक्त होता है जहाँ सबसे पहले धातु पहले उपसर्ग लगा होगा। उपसर्ग प्लस धातु प्लस ल्यप, और ल्यप प्रत्यय के अंत में समस्त पद के अंत में ना तो विसर्ग होगा ना या ना हलंत। तो देखिए प्रोच्य में भी ना तो विसर्ग दिखाई दे रहा है ना हलंत दिखाई दे रहा है। तो प्रोच्य पद में धातु क्या होगी? तो आपको याद रखना है कि प्र उपसर्ग, वच धातु और ल्यप प्रत्यय, इस ल्यप प्रत्यय में आपको य शेष रखना होता है। तो देखिए वच धातु आपकी प्रोच्य कैसे बनी? तो देखिए वच धातु में व दे रखा है, व का संप्रसारण करके अपन उ कर देंगे, व का संप्रसारण करके उ आदेश कर देंगे। अब देखिए पीछे का च ये रहा, पीछे का ये रहा य, तो अपने पास ये ऑप्शन है। अब अब देखिए प्र में आपका है मूल शब्द है अ, अ और उ मिलके ओ बनते हैं। ध्यान दीजिएगा प्र में दो वर्ण थे, प्र हलंत और अ। तो देखिए अ और उ मिलके ओ बनेंगे तो ये संपूर्ण पद बन जाएगा ओच्य। ध्यान दीजिएगा अ और उ मिलके ओ बनेंगे तो ये तो बन गया ओच्य, और ओच्य में प्र मिलाया तो ये बन गया प्रोच्य। तो क्वेश्चन नंबर चौदह का सही उत्तर हो जाएगा कि प्रोच्य पद में कौन सी धातु है। तो आपको याद रखना है कि व च धातु है, व द हमें कंफ्यूज करेगी लेकिन वद कहीं पर भी नहीं आ रहा है। वद आपका धातु रूप है। वदति वदतः वदंती, धातु पूछी जाए तो सदैव वच ही होगी, वद कभी नहीं होगी।
चलिए देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर पंद्रह। पंद्रहवा क्वेश्चन आपका इस डाउटफुल सीरीज का अंतिम प्रश्न भी है और ये रियल में बहुत ही डाउटफुल केस भी है। यहाँ पर देखिए दो ऑप्शंस हमें दे रखे हैं, ज्ञानवान और ज्ञातवान। देखने पर तो ज़रा सा भी डिफरेंस यहाँ पर नहीं लग रहा है, लेकिन देखिए इन दोनों में हमसे प्रत्यय पूछा है। तो देखिए वान जहाँ पर भी लगेगा, कल भी अपनी टेस्ट सीरीज में ये क्वेश्चन मैंने बहुत अच्छे से क्लियर किया है कि जहाँ पर भी वान लगता है वहाँ पर हमारे पास दो ऑप्शन रहते हैं। एक तो वान लगता है मतुप प्रत्यय में, ध्यान दीजिएगा, एक तो वान लगेगा मतुप प्रत्यय में और एक वान लगेगा आपका क्तवतु प्रत्यय में। देखिए मतुप प्रत्यय होगा तो आगे संज्ञा रहेगी, कल भी मैंने बता दिया था, मतुप प्रत्यय रहेगा तो संज्ञा रहेगी। तो देखिए इन दोनों में ही वान रहेगा, लेकिन संज्ञा कहाँ पर लगी है ये देखते हैं। तो देखिए ज्ञान और ज्ञात, इन दोनों को देखकर लगता है कि ज्ञान आपकी संज्ञा है, तो ये हो जाएगा आपका ज्ञान प्लस मतुप ज्ञानवान, जबकि ज्ञात प्लस तवतु, ज्ञात के साथ ज्ञा आपकी धातु है, ज्ञा धातु के साथ अक्तवतु प्रत्यय यदि जोड़ दिया जाए, ज्ञा प्लस अक्तवतु, तो आपका ज्ञातवान बन जाएगा, क्योंकि ज्ञा आपकी धातु है, जबकि यहाँ आने वाला ये जो ज्ञान है ये आपकी संज्ञा है। तो संज्ञा है या धातु, इस आधार पर ही आप तवतु एवं मतु प्रत्यय का निर्धारण कर सकेंगे। तो चलिए डाउटफुल क्वेश्चन सीरीज की सातवीं टेस्ट सीरीज भी यहीं समाप्त होती है। बहुत मेहनत आप करें, क्योंकि मैं भी आपके लिए चुनिंदा प्रश्न लेकर आ रही हूँ। आपकी सफलता ही मेरी सफलता है। इसी उद्देश्य के साथ डाउटफुल टेस्ट सीरीज का सातवां टेस्ट यहीं समाप्त करते हैं। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।